हाँ जी देखो, तुम नया YouTube channel open करते हो, now you want to grow fast and तुमने एक वीडियो भी बनाया, then उसे अपलोड भी कर दिया। बट my dear friend, तेरा चैनल अभी न्यू है, सब्सक्राइबर भी अभी जीरो हैं, और जब जीरो सब्सक्राइबर होंगे तो तेरा वीडियो देखेगा कौन? और जब वीडियो पे व्यू नहीं आएगा तो YouTube उस वीडियो को प्रमोट नहीं करेगा। यानी कि तुझे हर हाल में शुरुआती व्यूज लाने ही होंगे, और व्यूज लाने के लिए 100 सब्सक्राइबर, अगर ये नहीं तो कम से कम 10 से 15 सब्सक्राइबर तो चाहिए ही चाहिए। और अब तेरा माइंड घूमेगा, तेरे माइंड में एक आइडिया आएगा शेयरिंग का। तुम अपने वीडियो को शेयर करने लगोगे अपने फ्रेंड के साथ, अपने रिलेटिव के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक पर, और ऐसा करने से तेरे वीडियो में व्यू आने लगेगा और तुझे लगने लगेगा तेरा चैनल ग्रो कर रहा है। बट my dear friend, इससे तेरा चैनल ग्रो नहीं करेगा, बल्कि चैनल डेड हो जाएगा। और ये कैसे होगा मैं तुझे आगे अच्छी तरह से समझाने वाला हूँ, तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखना, नहीं तो बहुत कुछ मिस कर दोगे। और अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तेरे चैनल को ग्रो करने की हर जरूरी टिप्स एंड ट्रिक्स हमेशा मिलती रहेगी। तो my dear friend, तुझे कभी भी अपनी वीडियो को शेयर नहीं करना है। You should never share your video any relative. अब तुम कहोगे शेयर नहीं करेंगे तो subscriber कैसे आएंगे, चैनल ग्रो कैसे करेगा? तो इन सारे सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो my dear friend, आज मैं दो रीजन बताऊंगा कि तुझे वीडियो शेयर क्यों नहीं करना है, और जो दूसरा रीजन है वो बहुत ही खास है, तो वीडियो को पूरी देखिएगा। जो पहला रीजन है वो है फेक होप, यानी कि झूठी आशा। अगर तुम वीडियो को शेयर करोगे तो तुम्हें पहले ही दिन 100, 200, 500 व्यूज मिल भी जाएंगे, और इसके साथ तुम अपने दोस्तों से चैनल सब्सक्राइब भी करवा लोगे, तो तेरे चैनल पे 50 से 100 सब्सक्राइबर भी हो जाएंगे, और अब तुम्हें लगेगा तेरा चैनल ग्रो हो रहा है। बट my dear friend, जब तुम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करोगे तो तुझे 500 की जगह ओनली 100 व्यू जाएंगे और तेरे हर वीडियो पे व्यू घटते जाएगा। लेकिन अगर तुम वीडियो को शेयर नहीं करोगे तो तेरे वीडियो पे 2 से 5 व्यू जाएंगे, और इन्हीं 5 ऑडियंस को अगर तेरा वीडियो पसंद आया हो तो तेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे, यानी कि तुझे 1 से 2 सब्सक्राइबर भी मिल जाएंगे। और यही सिलसिला आगे भी जारी रहेगा, यानी कि डेली आपको नए नए सब्सक्राइबर आते रहेंगे। तो आप हमें ये बताओ, आपको कौन सा केस ज्यादा मोटिवेट करेगा? तुम कहोगे दूसरा, क्योंकि यहाँ तुम्हारा ग्रोथ धीरे हो रहा है बट कंटिन्यूली हो रहा है, और तुम्हें दिख रहा है तेरे चैनल पर डेली 1 से 2 न्यू सब्सक्राइबर आ रहे हैं, और यही बात तुझे मोटिवेट करेगा और तुझे एनर्जी के साथ काम करते रहोगे। तो my dear friend, share ना करने का जो दूसरा रीजन है वो है ऑडियंस रिटेंशन। कोई भी वीडियो को वायरल होने के लिए उसका CTR और उसका वॉच टाइम काफी जरूरी होता है, और जब भी तुम वीडियो को शेयर करते हो अपने किसी रिलेटिव के पास तो इससे हमेशा तेरा नुकसान होगा।
तुम कहोगे मेरा रिलेटिव मेरा नुकसान कैसे करवा सकते हैं? तो my dear friend, उनको पता ही नहीं होता कि वो तेरा नुकसान करवा रहे हैं और इसी में तेरा नुकसान हो जाता है। उन्हें तो लगता है तुम्हारी video par views आने से तुम्हारा ग्रो होगा, बट उनको नहीं पता watch time, content type, audience retention, RPM, CPM, CTR ये क्या होता है। इसलिए वो तुम्हारी 2 मिनट की वीडियो को 10 सेकेंड देखेंगे, उसे लाइक भी करेंगे, शेयर भी करेंगे, बट तेरे वीडियो को पूरी नहीं देखेंगे। इससे तेरे वीडियो का ऑडियंस रिटेंशन डाउन हो जाएगा, बहुत ही खराब हो जाएगा और उस वीडियो को यूट्यूब शेयर नहीं करेगा, यानी कि यूट्यूब उस वीडियो को प्रमोट नहीं करेगा। तो my dear friend, you should never share your video own relative. लेकिन अब सवाल ये है कि पहला 100 सब्सक्राइबर कहाँ से लाएं? तो my dear friend, तुझे अपने वीडियो को शेयर करना है। तुम कहोगे अभी बोल रहा था शेयर नहीं करना है और अभी कहता है शेयर करना है, पगला गया है क्या? तो my dear friend, video को अपने रिलेटिव और अपने फ्रेंड के साथ शेयर नहीं करना है। अपने वीडियो को हमेशा पोटेंशियल ऑडियंस के पास शेयर करना है, ऐसे ऑडियंस के पास शेयर करना है जो आपकी वीडियो को पूरी देखे और आपके चैनल को सब्सक्राइब भी करे। तो कहाँ मिलेगा आपको अपने वीडियो के लिए पोटेंशियल ऑडियंस, मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट कर दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। आपका अब तक मेरे साथ बने रहने के लिए दिल से धन्यवाद।